हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद कर रहा हूं आप सभी अच्छे होंगे। मैं आपका वापस से स्वागत करता हूं JEE पे जी सीरीज में। मैं हूं Arpit Naima from favourite free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हो physics, chemistry, maths, biology absolutely for free at LearnoHub.com। तो इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती आपकी Electrochemistry, मतलब यहां पर आपको एक 12th की झलक देखने को मिलेगी। झलक तो नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है Electrochemistry JEE में, ठीक है। तो ध्यान रखना, अच्छे से पढ़ना है। इसमें रिडॉक्स के थोड़े थोड़े छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट लगने वाले हैं, जैसे कि इक्विवेलेंट वेट और भी बाकी सब जो है आपको यहाँ पर लगने वाला है, ठीक है। तो बिल्कुल चलो अपने नोट्स को तैयार रखो, रिडॉक्स वाले नोट्स हैं उनके ही कंटिन्यूएशन में ये वाले नोट्स बनाना स्टार्ट करते हैं। Electrochemistry किससे? Electrochemical Cell से। चलो समझते हैं Electrochemical Cell, जिसको गैल्वेनिक सेल या फिर वोल्टाइक सेल भी बोला जाता है। अब ये होता क्या है? Electrochemistry में इलेक्ट्रिसिटी और केमिकल के बीच की जो चीजें हो रही हैं उनके बीच का रिलेशन है, उसकी स्टडी करते हैं अपन, ठीक है। तो सबसे पहले समझ लो क्या होगा Electrochemical Cell में। तो देखो यहाँ पे Electrochemical Cell, chemical cell, ठीक है। तो यहां पर क्या हो रहा होगा, एक केमिकल रिएक्शन होगी जिसको, जिसमें से क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी कन्वर्ट करना पड़े। चलो समझो, एक केमिकल एनर्जी से मैं क्या बना सकता हूं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल दूं या फिर इलेक्ट्रिसिटी बना दूं। फिर से सुन लो, केमिकल रिएक्शन हुई, उससे क्या प्रोड्यूस हो गई, क्या जनरेट हो गई, इलेक्ट्रिसिटी। तो उसको ही क्या बोला जाता है, Electrochemical Cell. फिर से सुनो एक बार और वापस से, अब बार बार सुन सकते हैं, क्या दिक्कत है। सेल जो कि केमिकल रिएक्शन को या फिर केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर दे, किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, वो क्या होता है, Electrochemical Cell. अब कौन सी रिएक्शन, कैसी रिएक्शन, कैसे होती है, ये सब बातें आ रही होंगी आपके दिमाग में, अरे आनी भी चाहिए। देखो तो यहां पर आप सभी के बुक में बहुत फेमस सी रिएक्शन है, Zn Cu2 plus, Zn2 plus और Cu बना रहा है, इन दोनों की रिएक्शन हुई, ये बन गया। कैसे बन गया, ऐसे कैसे, तो चलो मैं बताता हूं आपको। सबसे पहले आपको एक कंटेनर तो दिख ही रहा है, ठीक है। एक कंटेनर लेते हैं जिसके अंदर जिंक का सॉल्ट सॉल्यूशन होता है, मतलब ZnSO4। एक सॉल्ट सॉल्यूशन होता है जिंक का, कौन सा, ZnSO4, ठीक है सर। और उसके अंदर डाल दी जाती है रॉड Zn की। सेम क्यों कर दिया, रिएक्शन हो गई फिर। सेम अगर नहीं करते रिएक्शन हो गई, फिर क्या कर लोगे ना, ऐसा नहीं होना चाहिए। चलो अब सेम इसको क्या करेंगे, दूसरा भी कर लेंगे जिसके अंदर कॉपर का सॉल्ट सॉल्यूशन होगा, मतलब कि CuSO4 होगा इसमें, और कॉपर की जो रॉड है उसको डिप कर दिया जाता है।
क्लियर है, समझ में आ गया। अब सुनो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना है तो वायर तो लाना पड़ेगा। क्या होगा, इन रॉड को, ये जो रॉड देख रही है जिंक की रॉड और ये कॉपर की रॉड को क्या कर दिया जाता है, ऐसे कनेक्ट कर दिया जाता है। क्लियर हो गया। अब यहां पर है आपका एक स्विच, ये है आपका एक स्विच, स्विच पता ना, बटन टक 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 टक, ठीक है। तो क्या होगा, जैसे ही ये स्विच क्लोज हो जाएगा, ये क्लोज हो गया तो अब क्या होगा, यहां से सर्किट पूरा हो गया भैया, ठीक है, सर्किट पूरा हो जाएगा। यहां पर आपको एक रीडिंग देखने को मिलेगी, इसको क्या बोलते हैं, वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर क्या बताएगा कि कितना वोल्टेज यहां पर बन रहा है, EMF, cell difference, potential difference, इसके बारे में यहां पर बात करेगा। अब इसको पूरा समझते हैं, चलो आ जाओ आगे, ठीक है। तो ये एक बड़ा सा डायग्राम आपको दिख रहा है, सेम ही है, ठीक है। तो अब क्या हो रहा होगा, ध्यान से सुनना भाई। देखो यहां पर जिंक है, ठीक है, और यह है Z N S O four. क्या होगा, ये जो जिंक है ये क्या करता है, ये अपने इलेक्ट्रॉन निकालता है, ठीक है। तो क्या होगा, ये Z N two plus form में बाहर आएगा और दो इलेक्ट्रॉन निकाल देगा। और कोई अपना अगर इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहा है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन, ठीक है, समझ में आ गया। ये यहां पर जिंक रॉड है, यहां पर क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन। क्या हो रहा है, फिर से सुन लो, ऑक्सीडेशन मतलब कि ये जो जिंक रॉड है ये किस में कन्वर्ट हो रहा है, Z N two plus में, मतलब ये जिंक रॉड में से निकल रहा है जेड एन टू प्लस, और यहां पर बन रहे हैं इलेक्ट्रॉन, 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 इलेक्ट्रॉन। मैंने वापस से बोला, मैंने यहां पर जो स्विच था उसको क्या कर दिया है, प्रेस कर दिया, मतलब ऑन कर दिया है, तो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होगा। और इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो क्या होता है, उस क्या बोलते हो, जब इलेक्ट्रॉन का फ्लो होगा तभी तो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होता है ना, सही है ना, ऐसा ही है ना। चलो देखो, अब यहाँ पे देखो Zn जो है वो Zn two plus में बदलते जा रहा है, समझ में आ गया। तो मैं क्या बोल सकता हूं, देखो यहां पर किसका सॉल्यूशन है, Z N S O four का सॉल्यूशन है, क्लियर है। इस साइड को बोल दिया जाता है एनोड, जो कि कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिवली चार्ज होता है, ठीक है। कैसे नेगेटिव, देखो यहां पर इलेक्ट्रॉन बढ़ते जा रहे हैं, अगर इलेक्ट्रॉन बढ़ते जा रहे हैं तो पूरे रॉड के ऊपर कौन सा चार्ज बढ़ेगा, नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा। और मैं इसीलिए इसको बोल देता हूं एनोड, जो कि क्या होता है, एक नेगेटिव चार्ज रॉड होती है। क्लियर हो गया, समझ में आ गया। एनोड और कैथोड तो आपने स्ट्रक्चर ऑफ एटम में भी पढ़ा हुआ है, ठीक है, तो वही बात चल रही है यहाँ पे। अब सुनो, दूसरी जगह पर क्या होगा, इसको समझ में आएगा ना, ऑक्सीडेशन कहां पर, एनोड पर।
एनोड पर। अब इधर आओ, कैथोड की बात करेंगे। कैथोड अगर एक एनोड है तो एक कैथोड ही होगा ना, ये वाला कॉपर। अब ध्यान से सुनना, ये जो कॉपर है, ये जो कॉपर है यहां पर C U S O four form में प्रेजेंट है और ये वाला कॉपर सिर्फ सी यू के फॉर्म में प्रेजेंट है, ठीक है। अब क्या होता है, यहां से इलेक्ट्रॉन आ रहे होते हैं, इलेक्ट्रॉन आ रहे होते हैं, इधर पे आएंगे, ठीक है। तो ये जो आपको दिख रहा है सी यू टू प्लस और S O four two minus, सही है ना, सही है ना, इस फॉर्म में टूटता है। तो ये सी यू टू प्लस क्या करता है, सी यू टू प्लस, ये जो दो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं इनको एक्सेप्ट करके सी you solid बना लेता है। अब याद रखना एक चीज, जहां पर भी आपको चार्जेस दिख जाएं, प्लस माइनस ये सब के सब दिख जाएं, ठीक है, किसमें, जब वो सॉल्यूशन के अंदर प्रेजेंट है कोई भी चीज, ठीक है, C U S O four two minus, तो ठीक है, याद रखना इन आयंस को क्या लिखेंगे अपन, एक्वस स्टेट में लिखेंगे। और अगर आपको डायरेक्ट दिख रहा है जेड एन, ऐसा जेड एन में कन्वर्ट हो रहा है, तो इसको लिखते हैं अपन सॉलिड स्टेट में। इसको एक और तरीका समझने का, जेड एन की रॉड थी, रॉड थोड़ी पानी वाली होगी, ठीक है, रॉड मतलब सॉलिड है, इसलिए इसको सॉलिड में लिखा। और सॉलिड जैसे ही उसके अंदर गया तो आयन का ट्रांसफर हो रहा है, आयन कहां पर प्रेजेंट है, एक्वस में प्रेजेंट है, ठीक है। अब यहां पे बात करो, सी यू टू प्लस कहां पर प्रेजेंट है, सर एक्वस में प्रेजेंट है। और दो इलेक्ट्रॉन को लेके वो डिपॉजिट कहां पर होते जा रहा है, इधर होते जा रहा है रॉड के ऊपर, मतलब क्या होते जा रहा है, वो सॉलिड होते जा रहा है, तो सी you solid. यहां पर समझ में आ गया, क्लियर है यहां तक, मजा आया ना? अब समझो अच्छे से। देखे Zn जो था Zn टू प्लस में बदलते जा रहा है, Cu टू प्लस जो है वो Cu में बदलते जा रहा है। कैसे बदल रहा है, इलेक्ट्रॉन को लेकर, इलेक्ट्रॉन को ले रहा है, मतलब यहां पर क्या हो गया भैया जी, रिडक्शन, यहां पर हो रहा है रिडक्शन। तो एक बात को अच्छे से याद रखो, एक क्वेश्चन बना था, कैथोड पर क्या होता है, रिडक्शन। ये भले ही बोर्ड लेवल का क्वेश्चन है, लेकिन क्वेश्चन क्वेश्चन होता है। एनोड पर क्या होता है भाई आपका, ऑक्सीडेशन। क्लियर है। एनोड के ऊपर चार्ज कौन सा होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। कैथोड के ऊपर चार्ज कौन सा होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। इजी पीजी, ठीक है, बहुत इजी। चलो अब समझते हैं इलेक्ट्रिसिटी का ट्रांसफर। इलेक्ट्रिसिटी किस साइड किस साइड नहीं होती है, मतलब जाती किस साइड है। यहां से इलेक्ट्रॉन जाएंगे, ये जा रहे हैं आपके इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन गए, इलेक्ट्रॉन गए, इलेक्ट्रॉन गए, कहां गए, इसके साइड गई। इलेक्ट्रॉन के अपोजिटली फ्लो क्या होता है, करंट होता है। तो ये आपका क्या होगा, याद रखना अच्छे से, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है। यहां पर सुन लो, इलेक्ट्रॉन का फ्लो, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन कहां कहां से कहां तक होता है भाई, anode to cathode, anode to cathode.
ठीक है, तो एक चीज, एक पॉइंट ये हो गया। दूसरा point, flow of electricity. Flow of electricity बहुत ही बेसिक, जब इलेक्ट्रॉन के अपोजिट होता है तो कहां से कहां तक होगा? Cathode to anode, cathode to anode होगा। इजी है ना, यहां तक क्लियर हो गया। फिर से सुन लो, अब आप इससे थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। Zn की रॉड थी, Zn, ZnSO4 के अंदर थी, ZnSO4 मतलब कि Zn two plus plus और आपका SO4 two minus होगा। यहां तक समझ में आ गया। उस रॉड को मैंने कनेक्ट कर दिया दूसरे वाले बीकर में जो Cu का प्रेजेंट है और CuSO4 का एक सॉल्ट सॉल्यूशन प्रेजेंट है। यहां तक क्लियर है ना। चलो Cu2 plus और SO4 two minus में ये वाला सॉल्यूशन टूटेगा। ये जो इलेक्ट्रॉन दे रहा है ये एक्सेप्ट करेगा, एक्सेप्ट करेगा तो सॉलिड के फॉर्म में ये बनता जाएगा। तो मतलब कि क्योंकि जो Cu है वो डिपॉजिट हो रहा है इस रॉड पर, जिसके कारण ये वाली जो रॉड है ये क्या होती जाएगी, बिकम थिक, मतलब कि मोटी होते जा रही है। अरे खाते जा रही है ना कॉपर को, देखो कॉपर इधर खा खा के जमा होते जा रहा है। ठीक है, तो ये क्या हो गई, ये थिक हो गई। ठीक है, और क्योंकि Zn से ये सॉल्यूशन में Zn two plus जाते जा रहा है, जाते जा रहा है, जाते जा रहा है, इसका मतलब क्या है कि जो Zn है वो उसकी रॉड होते जाएगी थिन, उसकी रॉड होते जाएगी थिन। यहां तक क्लियर, मस्त में। ठीक है, एक हो रही है थिक, एक हो रही है थिन, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर यहां से यहां तक हो रहा है। क्लियर है। अब अगर मैं ओवरऑल रिएक्शन लिखना चाहूं तो क्या लिखूंगा, एट एनोड, ये आपका क्या था एट कैथोड, ये है एट एनोड। ओवरऑल लिखना चाहे तो लिख लो, कैसे होगा देखो, ओवरऑल रिएक्शन, ओवरऑल रिएक्शन क्या होगी, Zn जो था, ठीक है, ये बदल गया किसमें, Zn two plus में, और कॉपर जो था वो किसमें बदल गया, कॉपर में, प्लस कर दो, Zn जो इलेक्ट्रॉन भी लिख लेना, ठीक है, तो Zn plus Cu two plus बनाएगा आपके पास Zn two plus plus copper. तो इससे क्या समझ में आ रहा है, एक का हो रहा है रिडक्शन, एक का हो रहा है ऑक्सीडेशन। देखो भैया, जीरो से पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया, ऑक्सीडेशन, पॉजिटिव से जीरो के साइड चले गए तो इलेक्ट्रॉन कम हो गए, नेगेटिव चार्ज बढ़ रहा है, पॉजिटिव चार्ज कम हो रहा है तो रिडक्शन। तो ये रिएक्शन कौन सी आपकी, रिडॉक्स रिएक्शन। सर आपने एक चीज भूल गए, क्या भूल गया भाई मैं, इधर आओ देखो, यहां पर ये सब हो गया, आपने सर्किट कंप्लीट कर दिया, तो ये हो गया आउटर सर्किट। आउटर सर्किट मतलब कि मैं बाहर से जोड़ रहा हूं। अब एक चीज और होती है इस चीज में जो कि नई है आप सभी के लिए, एक चीज नाम आता है उसका Salt Bridge. Salt Bridge क्या होता है, जो कि इनर सर्किट को कंप्लीट कर रहा होता है, जिसमें रॉड से कोई वायर नहीं जुड़ा, सॉल्यूशन से ही आपके दोनों जुड़े हुए हैं। दोनों यू टाइप का शेप होता है। देखो Salt Bridge क्या होता है, यू टाइप का शेप होता है, एक मुंह उसका दूसरे वाले सॉल्यूशन में गया होता है, दूसरे बीकर में, और पहला मुंह किसके साथ जाता है, एक दूसरे वाले हाफ सेल में। ठीक है, अगर मैं इस सेल को छुपा लूं ऐसे, आपको जितना ये दिख रहा है, तो इसको बोलते हैं हाफ सेल। ठीक है, और अगर इसको छुपा लूं तो ये भी क्या हो जाएगा, सेकंड हाफ सेल। समझ में आ गया हाफ सेल क्या होता है? वो, वो चीज होती है एक वो बीकर जहां पर एनोड का काम हो रहा हो, सिर्फ एनोड का, या फिर आपका किसका काम हो रहा है, कैथोड का काम हो रहा है, उसको हाफ सेल बोला जाता है, जो कि अपन आगे पढ़ेंगे तो उसमें मत घबराओ। अब Salt Bridge का काम क्या है, Salt Bridge का काम क्या है बताओ आप सभी, थोड़ा दिमाग लगाओ। देखो Zn जो है वो टू प्लस में बदलते जा रहा है, तो इसके अंदर इस सॉल्यूशन में प्लस आयन क्या होंगे, ज्यादा होते जाएंगे, ज्यादा होते जाएंगे SO4 माइनस से। ठीक है, अब देखो यहां पर क्या हो रहा है, जो Cu2 प्लस है वो तो जाते जा रहा है, वो तो न्यूट्रल होते जा रहा है, लेकिन नेगेटिव चार्ज जो है वो बढ़ते जा रहा है CuSO4 टू माइनस। तो न्यूट्रल करने का काम कौन करेगा, न्यूट्रल कौन करेगा, न्यूट्रल करेगा आपका Salt Bridge. Salt Bridge जो है वो किस किस चीजों से बना होता है, Salt Bridge के अंदर होते हैं कुछ इलेक्ट्रोलाइट जैसे KCl, KNO3 या फिर अमोनियम नाइट्राइट, ऐसे ये ऐसे ये इनको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलाइट होते हैं। अब इनका काम क्या है, इनका काम आपको समझ में आ रहा होगा। इनका काम क्या होगा, इनका काम है कि इलेक्ट्रिक न्यूट्रलिटी को मेंटेन करें। अगर यहां पॉजिटिव ज्यादा बढ़ गया, यहां नेगेटिव ज्यादा बढ़ गया तो दिक्कत हो जाएगी, है कि नहीं। यहां पर आयन का इंबैलेंस हो रहा है, इलेक्ट्रिक न्यूट्रलिटी मेंटेन नहीं हो पा रही, तो इसको मेंटेन कौन करता है, आपका Salt Bridge करता है। यहां पर इसको कॉटन प्लग से बंद कर दिया जाता है दोनों एंड को इसके, ठीक है, जिसमें आयन ऊपर ना आए, इधर यहाँ पे लिक्विड लिक्विड जंक्शन ना हो जाए, वो मैं आपको अभी समझाऊंगा। ठीक है, इसके अंदर एक और चीज क्या भरी रहती है, अगर अगर का पेस्ट भरा रहता है, अगर अगर का ये पेस्ट भरा होता है। अब इन सब चीजों से आपको क्या पता चला, इलेक्ट्रॉन का फ्लो हो रहा है, ठीक है, यहां पर करंट हो रहा है, यहां पर एक वोल्ट मीटर लगा होता है, वोल्ट मीटर में रीडिंग आती है 1.1 वोल्ट। अब 1 पॉइंट जो 1 वोल्ट है वो क्या है आपका, सेल डिफरेंस है, ठीक है, सेल पोटेंशियल डिफरेंस है। क्लियर, पोटेंशियल डिफरेंस आ गया। अब देखो पोटेंशियल डिफरेंस तो आ गया, हमारे काम का क्या ये, हमारे काम का क्या, अगर मुझे ऐसी चीज मिल जाए जिससे मैं सिर्फ इसका पोटेंशियल डिफरेंस निकाल सकूं, ठीक है, या फिर इसका ईएमएफ निकाल सकूं, तो बहुत अच्छी चीज हो जाएगी, ठीक है। लेकिन ये ओवरऑल सेल पोटेंशियल डिफरेंस बता रहा है, ठीक है, ये EMF of the cell total कितना आता है, ईएमएफ, जिसको अपन बोल देते हैं ई सेल, वो आ गया आपका 1.1 वोल्ट।
अब इसके बाद एक कहानी और चालू होती है, इतना लिखो फिर आगे चलते। अब भाई हमारे वोल्ट मीटर में वैल्यू तो आ गई अपनी कितनी, 1.1, 1.1 वोल्ट। लेकिन हमें ये जानने में मतलब नहीं कि 1.1 वोल्ट क्या है या फिर कैसे आई, हमें तो ये चाहिए कि इसकी सिर्फ इस सॉल्यूशन की वैल्यू कितनी होगी और इस सॉल्यूशन की वैल्यू कितनी होगी। तो ये Electrochemical Cell से नहीं निकल पाता, इसके लिए अपन को पढ़ना पड़ता है Standard Hydrogen Electrode, ठीक है। इससे हमें क्या पता चलता है, देखो एक चीज, ये जो 1.1 वोल्ट आया ये एक्चुअल में क्या है, तो यहां पे मैं बोलूंगा ये है आपका क्या पोटेंशियल, मैंने आपको बात, बात पहले भी बोल चुका हूं, पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस। और पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, कैसे निकालते हो आप, higher potential minus lower potential, ठीक है। तो एक होता है आपका हायर पोटेंशियल, ठीक है, और एक होता है आपका लोअर पोटेंशियल, लोअर पोटेंशियल, ठीक है, ओके। अब हायर पोटेंशियल किसका होगा, कैथोड का होगा या एनोड का होगा? तो याद रखना हायर पोटेंशियल पे हमेशा आपका कैथोड प्रेजेंट होता है और लोअर पोटेंशियल पे आपका हमेशा एनोड प्रेजेंट होता है। तो अगर अब मुझे ईएमएफ निकालना है तो ईएमएफ के लिए आपको क्या करना पड़ता है, ईएमएफ जिसको अपन ई सेल भी बोलते हैं, ई सेल वो होता है आपका कैथोड माइनस एनोड, ठीक है, इसको बोलते हैं। आ देखो हमें जो मतलब है, हम निकालते पता क्या है, हम निकालते हैं E naught cell, E naught cell. E naught cell क्या होता है, अब ई सेल तो समझ में आएगा कि ईएमएफ ऑफ द सेल, और नॉट लग जाए तो, नॉट जैसे ही लग जाए तो समझ जाना वो क्या होता है, स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल, ठीक है, ईएमएफ स्टैंडर्ड ईएमएफ पोटेंशियल। स्टैंडर्ड का मतलब क्या होता है, आपका यहां पे जो सॉल्यूशन है वो जब आप कंसीडर करके लिख रखते हो 1 मोलर, जब आपका प्रेशर जो है वो 1 एटीएम होता है, जो आपका टेम्परेचर जो है वो 25 डिग्री सेल्सियस को आप मेंटेन करके रखते हो अपन, तब उसको क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड कंडीशन, ठीक है। तो स्टैंडर्ड कंडीशन पे जो आपका ईएमएफ ऑफ द सेल होता है उसको बोला जाता है स्टैंडर्ड ईएमएफ पोटेंशियल, ठीक है, ईएमएफ बोल सकते हो, पोटेंशियल लिखने की जरूरत नहीं है। चलो तो वो क्या हो जाएगा फिर, standard electrode potential, electrode potential at cathode same same minus standard electrode potential, तो वह पूरा का पूरा सेम है ये वाला एट एनोड।
अब यहां पर एक कहानी है, वो कहानी ये है कि आईयूपैक ने बोला आप ना ये रूखा सूखा स्टैंडर्ड ईएमएफ पोटेंशियल नहीं ले सकते, आपको कंसीडर करना पड़ेगा क्या, रिडक्शन पोटेंशियल। ठीक है, तो क्या हो लिखा जाता है यहां पर, देखो यहां पर लिखा जाता है E electrode reduction potential at cathode minus E reduction cat, reduction at anode, E electrode reduction electrode at A और एक सी। ठीक है, तो ये होता है आपका क्या, EMF of the cell, E cell बोला जाता है जिसको। Standard reduction potential at cathode, standard electro reduction potential at anode. अब रिडक्शन तो एनोड पे होता ही नहीं है, रिडक्शन की अगर मैं बात करूं तो सिर्फ कैथोड पे ही रिडक्शन होता है, तो एनोड का कैसे लें, तो बहुत इजी तरीका है, वो मैं आपको सिखाने वाला हूं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। ठीक है, तो यहां पर याद रखना जो ई नॉट सेल है वो तो अपना 1.1 आता है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि ई जो आर इसकी वैल्यू क्या है और ई आर इसकी वैल्यू क्या है, ये हमें पता ही नहीं है। ठीक है, हमें डायरेक्ट वैल्यू पता है, हमें डायरेक्ट सेल डिफरेंस पता है ना, 1.1 जो आ रहा है वो भी कैसे आ रहा है, वोल्ट मीटर में डिफ्लेक्ट होकर एक रीडिंग आई होगी, उससे हमें पता है। लेकिन ये थोड़ी ना पता है कि भैया यहां पर इसका 1 होगा, इसका 0.1 होगा, उसको ऐड कर दिया तो इतना आ गया, ये तो हमें नहीं पता है। या फिर 1.2 इसका होगा, 0.1 उसका होगा, मैंने इसमें डिफरेंस निकाल लिया तो 1.1 आ गया। हमें पूरी जो प्रॉपर डिटेल है वो अभी नहीं पता है, वो हमें पता चलती है हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड से, वो मैं आपको आगे समझाने ही वाला हूं। क्लियर है, जो अपन आगे समझेंगे। अभी थोड़ा सा देख लेते हैं Salt Bridge के बारे में। ठीक है, ये अपन ने अभी देखा। अब Salt Bridge क्या करता है, मैंने आपको एक हल्का सा जो है वो आपको हिंट दे दिया था। क्या होता है, यहां पर अपन इसमें प्लग लगा देते हैं, Salt Bridge का काम होता है यहां पर, ये क्या होता है आपका कॉटन प्लग, कॉटन प्लग है ये। ठीक है, कॉटन प्लग। कॉटन प्लग क्या होता है, यहां पे आयन को आने से रोकता है। कौन से आयन, देखो वहां पर क्या बढ़ रहा था, Zn2 plus, तो यहां पर Zn2 plus आने से रोकेगा, और वहां पर क्या बढ़ रहा था आपका SO4 two minus, तो इनको आने से वो रोकता है। क्यों रोकता होगा, तो ध्यान से सुनना। सबसे पहले तो वो अपन अभी समझते हैं कि इसके अंदर क्या भरा होता है, एक KCl, KNO3 या फिर अमोनियम नाइट्रेट जिसको NH4NO3 भी बोला जाता है। ये सारी की सारी चीजें बड़ी होती है Salt Bridge के अंदर। प्लस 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 ये भी बड़ा होता है, इसमें क्या पॉलीसेकेराइड्स बड़े होते हैं जिसको अपन बोल देते हैं अगार अगार का पेस्ट, अगार अगार पेस्ट।
अब इनका काम क्या है, इनके काम का है, ठीक है। तो जो आपका अगार अगार का जो पेस्ट था, इसका काम क्या है, ये आयनिक मोबिलिटी बढ़ाता है, आयनिक मोबिलिटी के लिए होता है। मोबिलिटी मतलब पता है ना कि आयन का इधर उधर होने के लिए क्या डाल देते हैं अपन, अगर अगर का पेस्ट डाल देते हैं। केसीएल का काम क्या है, ध्यान से सुनो। केसीएल अगर मैं बात कर रहा हूं या फिर KNO3 कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। तो देखो केसीएल की बात करो, क्या काम है, जैसे ही मैंने बोला कि Zn2 plus यहां पर बढ़ रहा है, ठीक है, तो इसको न्यूट्रल करने के लिए तुरंत भाग के कौन सा आएगा, Cl आएगा और इसको न्यूट्रल कर देगा, ठीक है। जैस वैसे ही यहां पे क्या होगा, यहां पर SO4 मतलब कि नेगेटिव चार्ज बढ़ रहे हैं, तो इसको न्यूट्रल करने के लिए क्या होगा, K यहां से भागेगा और इधर आ जाएगा। अब दोनों ही चीज में आपको क्या समझ में आ रहा है कि कैटायन को भी भागना पड़ रहा है, एनायन को भी भागना पड़ रहा है। कैटायन कौन सा है, ये है, एनायन कौन सा है, ये है, ठीक है। इन दोनों को भागना पड़ रहा है, तो मतलब कि आपको कोई ऐसी चीज चाहिए होगी जिसकी मोबिलिटी ज्यादा हो, या फिर वो क्या हो, बहुत तेज भागते हो, ठीक है। तो याद रखना केसीएल जो है या फिर KNO3 जो है, ये सारे के सारे जो इलेक्ट्रोलाइट हैं बहुत तेज भागते हैं, ठीक है। यहां पर इनकी जो आयनिक मोबिलिटी है, तो मैं ऐसे लिख रहा हूं इसमें, इनकी जो आयनिक मोबिलिटी है, आयनिक मोबिलिटी काफी ज्यादा फास्ट है। आयनिक मोबिलिटी में सिर्फ इसका मतलब नहीं है कि के ज्यादा, के ज्यादा जल्दी भाग जाए या फिर कैटायन ज्यादा जल्दी भाग पा रहा है लेकिन एनायन नहीं भाग पा रहा है। याद रखना आयनिक मोबिलिटी का यह मतलब होता है कि दोनों के दोनों आयन बहुत तेजी से मूव कर सकते हैं, ठीक है। इसीलिए आपके Salt Bridge के अंदर KCl या KNO3 को लिया जाता है। आपको समझ में आ गया अब कि क्यों लेते हैं KCl ही, KNO3 ही, क्योंकि उनकी आयनिक मोबिलिटी काफी ज्यादा होती है। क्लियर हो गया, समझ में आ गया क्यों चाहिए करने के लिए, क्योंकि ये क्या कर सके, Salt Bridge न्यूट्रल कर सके, ठीक है। न्यूट्रल आपका क्या कर सकते हैं वो, इलेक्ट्रिक न्यूट्रलिटी को वो मेंटेन कर सके, ठीक है। क्यों? क्योंकि एक, एक बीकर में ये डला होगा, एक बीकर में ये डला होगा, ऐसे ही देखा था ना अपन ने। ये क्या करता है, इंटरनल सर्किट को कंप्लीट करता है। यहां तक सभी को क्लियर होगा ना, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आई होगी। अब ये मुझे बताने की जरूरत नहीं कि Salt Bridge दिखता कैसे, आपको दिख रहा है इन्वर्ट यू शेप है, ठीक है। तो मैं ये भी लिख देता हूं भाई, inverted U shape, inverted U shaped tube, shaped tube ये होती है, ठीक है, बहुत बेसिक। ये होता है आपके Salt Bridge का काम। अब सर क्या मैं यहां पर Salt Bridge का यूज तब कर सकता हूं जब मैंने यहां पर जो रॉड डाली है वो पीबी की डाली हो?
या मैंने यहाँ पर मरकरी डाला हो, यहाँ या मैंने यहाँ पर एजी डाला हो, तो आप इसका मुझे आंसर देके थोड़ा सा लॉजिक दें अगर बच्चों तो मुझे मजा आ जाए। आप मुझे आंसर दो, क्या जब मैंने रॉड ली हो लेड की या मरकरी ली हो या फिर आपकी सिल्वर की रॉड ली हो, तो क्या तब आप के सी एल मतलब पोटेशियम क्लोराइड का यूज कर सकते हो? आंसर बताओ। देखो दे दिया आंसर, नहीं दिया तो मैं बताता हूं। याद रखना हमेशा केसीएल का यूज कभी नहीं होगा अगर आपकी जो रॉड है वो इनमें से कोई है। सर ऐसा क्यों, क्यों भेदभाव? अरे भेदभाव इसीलिए क्योंकि क्या होता है ना, जैसे ही ये कांटेक्ट में आते हैं केसीएल और पीबीसीएल, ठीक है, यहाँ पे देखो जो केसीएल है ना, जैसे ही कांटेक्ट में आएगा पीबी के साथ तो वो पीबीसीएल टू बना लेगा, H G two C L two बन जाएगा, A G C L two बन जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या समझ में आया इतने, इन तीन कंपाउंड से कि यहाँ पर आपका प्रेसिपिटेशन रिएक्शन होने लगेगा, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन होने लगेगा। प्रेसिपिटेशन रिएक्शन जैसे ही होगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा ना, जो आपका वोल्टेज आ रहा था, वोल्टेज कहाँ पे आ रहा था भैया अपना, ये वाला, जैसे ही इतनी सारी रिएक्शन हो रही तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा था, वोल्टेज, वोल्टेज देखने को मिल रहा था 1.1। यहाँ पर रीडिंग में डिफरेंस आने लगेगा। क्यों आने लगेगा? यहाँ पर जम गया कुछ, यहाँ पर क्या हो गया आपका, यहाँ पर मान लेते हैं आपका AgCl2 जम गया, AgCl जम गया, या फिर HgCl2 ये जम गया, या फिर Hg2Cl2 बन गया, या फिर PbCl2 बन गया, ठीक है। जैसे ही ये सारी की सारी चीजें बनेंगी ना, आपका जो वो है क्या वोल्टेज, उसमें डिफरेंस आएगा, आपका सेल जो है प्रॉपर वर्किंग नहीं कर पाएगा। इसीलिए याद रखना बहुत ही ज्यादा अच्छे से, क्या बोला मैंने वापस से, जब भी ऐसी चीजें हो आपके पास, पीबी हो, एचजी हो, एजी हो, और भी कुछ हो, और भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं मैंने आपके तीन को एग्जाम्पल दे रहा है, तब आप कोई भी ऐसी चीज का यूज नहीं करेंगे जहाँ पर सीएल हो। AgNO3 भी तो बना सकता है ना, ठीक है, तो आपको याद रखना पड़ेगा, तब आप कौन सा लोगे, अमोनियम ले सकते हो, मगर उसमें भी नाइट्रेट है, ठीक है। तो याद रखना इन सब चीजों में कभी भी केसीएल का यूज नहीं हो सकता है क्योंकि प्रेसिपिटेट बन सकता है, ठीक है। यहाँ पे समझ में आ गया। अब कुछ फंक्शन होता है जो मैंने आपको समझा ही दिया, लेकिन फिर भी अपन लिख लेते हैं। Salt Bridge क्या कर रहा है, न्यूट्रलिटी मेंटेन कर रहा है। कैसे कर रहा है? आयन जो है ट्रांसफर हो रहा है, कौन से आयन, कैटायन और एनायन कैसे हो रहे हैं, क्योंकि उनकी मोबिलिटी ज्यादा है, मोबिलिटी ज्यादा है। क्लियर, ठीक है। तो इतना हमें समझ में आ गया कि मेंटेन इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी, इससे क्वेश्चन आया हुआ है भैया, ठीक है, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन पूछ लेता है, तो ध्यान से सुनते चलो।
अब अच्छा एक चीज और, मैंने यहाँ पे प्लग क्यों लगाया था, कॉटन प्लग, आप सभी को पता है, क्योंकि यहाँ पर क्या ना जा पाए, आयंस ना जा पाए। आपकी अभी आपको लगेगा आगे, इसलिए मैंने याद दिला। ध्यान से सुनो, यहाँ पे क्या है, to complete inner circuit, inner circuit को वो कंप्लीट कर रहा है, दोनों के दोनों सॉल्यूशन में डिप है, ये पता है। To reduce liquid liquid junction, अब ये क्या होता है, to reduce liquid liquid junction, क्या होगा, क्या होगा, थोड़ा दिमाग लगाओ, ध्यान से सुनो। यहां पर क्या हो रहा था, Z N टू प्लस अगर जाए, Z N two plus, Z N two plus, Z N two plus, Z N two plus चला गया। यहां पर क्या होगा, S O four two minus, S O four two minus, S O four two minus और S O four two minus. अब देखना एक पॉइंट ऐसा आएगा जहां पर यहां पे क्या होगी, एक भिड़ंत हो जाएगी, भिड़ जाएंगे दोनों, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, करेंगे न्यूट्रल, भिड़ते रहेंगे इधर, भिड़ते रहेंगे, ठीक है। तो यहां पर क्रिएट क्या हो जाता है, लिक इस, इस पॉइंट को क्या बोलते हो आप, इसको बोलते हैं अपन लिक्विड लिक्विड जंक्शन, ठीक है। तो Salt Bridge क्या कर रहा है, अगर आपने आम ले लिया, Salt Bridge कब की बात कर रहा हूं, जब इसके अंदर कोई आयन नहीं है, अगर अगर का पेस्ट नहीं है, तब जाके क्या होगा, लिक्विड लिक्विड जंक्शन बहुत ज्यादा हो जाएगा, आयन भिड़ जाएंगे, इसीलिए इसके कारण इसमें क्या डाल दिया जाता है, एक तो यहां से प्लग कर दिया जाता है, कौन सा प्लग, कॉटन प्लग डाल दिया जाता है दोनों एंड पर, और अगर अगर का पेस्ट डाल दिया जाता है, ठीक है। और केसीएल जैसे आयन डाल दिया जाता है क्योंकि उसको क्या कर सके, वो न्यूट्रल कर सके। तो यहाँ पे ये क्या हो जाता है, ये जो पॉइंट आना बहुत कम चांसेस आते हैं, मतलब क्या हो रहा है, to reduce liquid liquid junction हो रहा है। क्लियर हो गया, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट वापस से आपको एक बार याद दिला दे रहा हूं, क्या क्या हो गया अपना, ठीक है। तो यहाँ पे Electrochemical Cell जो है खत्म हो गई उसकी वर्किंग। फिर से एक बार याद दिला देता हूं, देखो क्या क्या हो गया। यहां से चले थे, ये केमिकल रिएक्शन को लिया जाता है, ठीक है। ये केमिकल रिएक्शन ज्यादातर डैनियल सेल में देखी जाती है, डैनियल सेल भी आपको सेम वर्किंग है, है ना, उससे ही समझा जाता है Electrochemical Cell को। क्या हो गया भैया, देखो जिंक की रॉड थी, उसको डाल दिया उसके सॉल्ट सॉल्यूशन में, वो कन्वर्ट हो गया जेड एन टू प्लस के अंदर, ठीक है। तो फिर यहाँ पे क्या है, कॉपर है, कॉपर में क्या उल्टा हो रहा है, कॉपर टू प्लस कन्वर्ट हो रहा है सी यू में, क्योंकि यहाँ पर जमते जा रहा है कॉपर तो थिक होते जा रही है रॉड, यहां से जेड एन टू प्लस निकलते जा रहा है तो थिन होते जा रही है रॉड, ठीक है। इलेक्ट्रॉन ये निकाल रहा है तो एनोड पर हो रहा है ऑक्सीडेशन और कैथोड पर हो रहा है रिडक्शन, क्यों? क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन को ले रहा है। क्लियर हो गया। तो एनोड कौन सा चार्ज हो गया, इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं इसलिए नेगेटिव चार्ज, और ये लेते जा रहा है तो पॉजिटिव चार्ज, CO2 plus जमते जा रहा है, जमते जा रहा है, जमते जा रहा है, तो वो पॉजिटिव चार्ज हो गया। क्लियर है यहां तक, समझ में आ गया। अब एक टाइम ऐसा आएगा कि बंद हो जाएगा सब कुछ, सब कुछ ही बंद हो जाएगा। क्यों? थिन होगा ही, खत्म हो गया, ठीक है। यहां पर चार्जेस बढ़ जाएंगे, यहां पर देखना Z N टू प्लस बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा और एस ओ फोर कम होता जाएगा। क्यों हो रहा है भैया, पॉजिटिव क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि ये टूट के गिर रहा है ना अंदर, ठीक है। और यहाँ पर S O four two minus बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर सी ओ टू प्लस इस पर डिपॉजिट होता जा रहा है। तो फिर अपन ने इनर सर्किट को कंप्लीट किया with the help of salt bridge. Salt bridge के अंदर क्या क्या चीजें जुड़ी हुई थी? एक केसीएल भरा होगा, के एन ओ थ्री भरा होगा, फिर अमोनियम नाइट्रेट भरा होगा। तब जब हमारे पास ये सारी की सारी रॉड प्रेजेंट ना हो तब भरा होगा। वो क्या करेगा सर, जैसे ही यहां पर पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा तो आपका Cl माइनस भाग के आएगा, और यहां पे अगर नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा तो यहां पे K भाग के आएगा, जिसके कारण एक न्यूट्रलिटी मेंटेन हो रही है और आपको परफेक्ट वैल्यू मिल रही है वोल्ट मीटर पर। वोल्ट मीटर पर हमें वैल्यू मिली थी 1.1, उसको अपन बोलते हैं ईएमएफ ऑफ द सेल। लेकिन आईयूपैक ने बोला कि आप Standard Electrode पोटेंशियल सिर्फ नहीं बोलेंगे, हम उसको बोलेंगे Standard Electrode रिडक्शन पोटेंशियल। हमेशा ईएमएफ ऑफ द सेल में, मतलब ईएमएफ सेल में या फिर सेल पोटेंशियल में, ठीक है, हमेशा आपका काउंट होता है रिडक्शन पोटेंशियल। ये आईयूपैक ने बोला है। इस क्वेश्चन में बहुत सारे लोग फंस जाते हैं, तो याद रखना क्या काउंट होगा आपका, रिडक्शन पोटेंशियल ही काउंट होता है, ठीक है। तो अपन ने अभी लिखा भी था पीछे, ये लिखा हुआ है ई, ये आपकी इक्वेशन है मेन वाला, ये फॉर्मूला है, ठीक है। तो इसको मैं हाईलाइट कर देता हूं कि E naught cell is equal to होता है रिडक्शन पोटेंशियल कैथोड साइड और एनोड साइड, या फिर उसको उल्टा भी लिखना है तो लिख दो रिडक्शन माइनस कैट आपका ऑक्सीडेशन, जैसे समझना है, लेकिन फॉर्मूला याद होना चाहिए, ठीक है। अपन ने ये देखा 1.1 वोल्ट आया था, तो मतलब कि 1.1 वोल्ट टोटल सेल आ गया है, लेकिन मुझे अभी भी इंडिविजुअल वैल्यू नहीं पता कि कैथोड की क्या है और एनोड की क्या है। समझ में आ गया ना, ठीक है। ये पूरा का पूरा आपका रिकैप हो गया, Electrochemical Cell क्या होता है। और भी कोई चीज है आप बता दो मुझे, ठीक है। मैंने आपको ये बता ही दिया है, बाकी सब तो कि रॉड पतली हो रही है, वो मोटी हो रही है, ठीक है, क्लियर है यहां तक। चलो अब अपन बात करेंगे आगे एक कॉन्सेप्ट की, ठीक है, कि वैल्यू कहां से आ रही होगी, 1.1 कहां से आया, उसकी बात करते हैं। चलो आगे। अब ई नॉट सेल कैसे निकलता है, जहां पे देखो क्या बोला है, find EMF of the cell, ठीक है, जो कि अपन ने अभी निकाला था, सेम ही है। अब मैंने आपको एक चीज नहीं बताई थी कि ये कैसे लिखते हैं, Z N, Z N two plus, C U two plus और सी यू, ये कैसे लिखते हैं, ठीक है, तो मैं आपको वो बता दे रहा हूं। और इसका मतलब क्या है, तो याद रखना जब भी आपको Salt Bridge का रिप्रेजेंटेशन करना हो, रिप्रेजेंट कैसे करते हैं उसको, डबल एरो से। क्यों? क्योंकि वो दो बीचर के, दो बीकर के बीच में है ना, दो हाफ सेल के बीच में, तो आप ऐसा समझ लेना कि एक हाफ सेल दूसरा हाफ सेल ऐसे रखे हुए, तो वो आपका Salt Bridge बताता है, ठीक है। तो चलो मैं बताता हूं आपको, ध्यान से देखना कि अगर मुझे क्या करना है, एक बीकर है, ठीक है, ये रहा आपका एक बीकर, ये रहा आपका एक बीकर जिसके अंदर दो सॉल्ट सॉल्यूशन है, जैसे कि सी यू एस ओ फोर था, सी यू एस ओ फोर था और यहाँ पर Z N S O four था, ठीक है। ये रखी हुई थी इसमें रॉड, ये भी रखी है इसके अंदर एक रॉड जिसको मैंने यहाँ पर सर्किट कंप्लीट कर दिया है। इसको मैंने जोड़ के रखा था किससे, एक Salt Bridge से। ये ऐसा मैंने ऐसा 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 इसको जोड़ के रखा था, ये उल्टा सीधा बन गया है, ठीक है। तो सही से बना लेते हैं इसको और ध्यान से देखना आप, ठीक है। तो मैंने क्या करा, इसको ऐसे जोड़ दिया और इसको भी ऐसे जोड़ दिया, ये हो गया Salt Bridge, ठीक है। यहां पर क्या हो रहा था कि Zn जो है और यहां पर Cu की रॉड थी, Zn जो है वो कन्वर्ट हो रहा था Zn two plus के अंदर और जो कॉपर है वो टू प्लस कन्वर्ट हो रहा था कॉपर के अंदर, ठीक है। तो स्टार्टिंग फेज में क्या था, ध्यान से सुनना, स्टार्टिंग फेज में था Zn जो कि कन्वर्ट हो गया किसमें, Zn two plus पे, डबल मतलब क्या है, बीच में क्या है आपका Salt Bridge, तो अपन ऐसे शो करेंगे। अब यहां पर क्या हो रहा है, Cu two plus जो कि कन्वर्ट हो गया Cu में, ऐसे लिखा जाता है रिएक्शन को, ठीक है। अगर आपको रिएक्शन ऐसे रिप्रेजेंट हो रही है तो कंफ्यूज मत हो जाना, उसने आपको ये क्या बोलते हैं इसको, सेल रिप्रेजेंटेशन बोलते हैं, सेल रिप्रेजेंटेशन। इसका मतलब क्या होता है आपका Salt Bridge, मतलब इन दोनों के बीच में क्या प्रेजेंट है, Salt Bridge प्रेजेंट है। क्लियर हो गया, समझ में आ गया। अब कैसे सॉल्व करें, ईएमएफ ऑफ द सेल कैसे निकालोगे, अपन को पिछली की वैल्यू तो पता ही है, लेकिन इसमें समझो। देखो Zn जो है क्या हो रहा है, वही वाली रिएक्शन लिख लो, टोटल कंबाइन करके लिखेंगे यहाँ पे। तो एक काम करो, सबसे पहले इन टर्म को लिखेंगे सबसे पहले, ठीक है। तो क्या है देखो, Zn जो है वो plus C U two plus के साथ मिला, ये देखो लेफ्ट साइड वाला मैंने पहले लिखा, अब राइट का लिखो, राइट का लिखेंगे तो देखो क्या हो जाएगा, Zn two plus में कन्वर्ट हो गया, प्लस उसने क्या बना लिया, कॉपर जो है सॉलिड फॉर्म में वो कन्वर्ट हो गया। देखो जितने भी आयन है उसको अपन एक्वस लिखेंगे और जितना बिना आयन का है उसको अपन सॉलिड लिखेंगे। अब समझना आईयूपैक ने क्या बोला था, रिडक्शन पोटेंशियल काउंट होता है। सबसे पहले तो अपन फॉर्मूला लिखेंगे, फॉर्मूला क्या होता है कि E naught cell is equal to होता है रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ क्या आपका कैथोड, रिडक्शन पोटेंशियल है तो मैं ई आर लिख रहा हूं, of cathode minus electrode reduction potential at anode, ऐसे। लेकिन एनोड का क्या नहीं होता, रिडक्शन नहीं होता, तो आप फंस जाओगे। ध्यान सुनो कैसे करेंगे। Zn देखो आपको वैल्यू क्या देके रखा है, ये है 0.76, कैसे आई होगी आगे समझेंगे, ठीक है। देखो क्या है, ये आपका गिवन वैल्यू है, निकली निकलाई वैल्यू, वैसे तो आपको हर रिएक्शन में मिलेगी, ठीक है। तो Zn जो है वो कन्वर्ट हो रहा है Zn two plus में, मतलब इसका क्या हो रहा है भैया, ऑक्सीडेशन हो रहा है, और जो कि ये भी बता रहा है, देखो Zn convert हो रहा है Zn two plus में, यही बता रहे हैं। अब कॉपर टू प्लस कन्वर्ट हो रहा है किसमें, कॉपर के अंदर वैल्यू आई इतनी, ठीक है। तो देखो सेम इसमें हो रहा है, कॉपर टू प्लस कन्वर्ट हो रहा है Cu में, मतलब इसका क्या हो रहा है, रिडक्शन। तो यहां पर जो आपको वैल्यू देखी रखी है ई नॉट सेल की, तो ये तो आपको कौन सी देके रखा है, रिडक्शन देके रखा है। देखो क्योंकि यहां पर क्या बढ़ रहा है, चार्ज बढ़ रहा है, ठीक है। सी you two plus क्या हो रहा है, कम हो रहा है ना, मतलब आपका पॉजिटिव चार्ज क्या हो रहा है, कम हो रहा है, लेकिन नेगेटिव चार्ज बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये वाली जो वैल्यू देखे रखा है ये रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू है, रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू है ये। लेकिन यहां पर ये क्या है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है। क्यों? क्योंकि देखो Zn से हमें दिख रहा है Zn two plus बन रहा है, मतलब कि पॉजिटिव चार्ज बढ़ रहे हैं, तो ये वाली वैल्यू आपको गलत देके रखा है। तो कन्वर्ट कैसे करेंगे, कन्वर्ट कैसे करेंगे, मुझे तो यहां पे रिडक्शन पोटेंशियल चाहिए ना एनोड पे भी, तो कन्वर्ट कैसे करेंगे, ध्यान से सुनना, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपको ऐसी वैल्यू दे जाए, साइन चेंज कर दो। ई नॉट सेल की जो हमें पहले वाली कैथोड के लिए जो आपको वैल्यू दे के रखी है रिडक्शन पोटेंशियल, वो कितनी है, 0.34। तो एज इट इज लिखोगे, साइन चेंज नहीं करोगे। क्यों नहीं करा सर चेंज, ये आपको सही देके रखा है क्योंकि यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है, आपको देखना पड़ेगा हर बार यहाँ पे। अब माइनस, फॉर्मूले का माइनस, एनोड की बात करो, एनोड में हमें ये ऑक्सीडेशन की दिख रहा है, डायरेक्ट ऑक्सीडेशन दिख रहा है, मतलब कि रिडक्शन तो है ही नहीं। तो क्या करोगे, इसका साइन चेंज कर दो, bracket minus zero point seven six plus था, मैंने माइनस लिखा, क्यों? क्योंकि वैल्यू गलत देके रखा है, हमें रिडक्शन पोटेंशियल चाहिए, बार बार बोल रहा हूं रिडक्शन पोटेंशियल चाहिए, यहां पर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल था, तो क्या हो जाएगा, E naught cell is equal to zero point three four plus zero point seven six, कितना हो जाएगा, one point one volt is equal to E naught cell. यही तो वैल्यू आई थी, यही तो हमारी वैल्यू आई थी। अब सबको लगेगा कि इंडिविजुअल वैल्यू तो हमारे पास थी ही नहीं, Electrochemical Cell से निकल ही नहीं रहा था, तो कहां से निकला? तो वो निकलता है आपका इससे, जिसको बोला जाता है Standard Hydrogen Electrode, मतलब एस एच ई, जिसके बारे में अपन पढ़ेंगे। वो तो आपके दिमाग में भी कंफ्यूजन था, इसलिए मैंने आपको समझा दिया। बहुत इजी है ये वाला, बिल्कुल घबराने वाली बात नहीं होगी। क्लियर है? चलो इतना समझ में आ गया, इतना लिखो, डाउट होगा तो बता देना मुझे, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। फिर मिलते हैं अपन वो उसमें एस एच ई में। सारी कहानी चालू करी थी आईयूपैक ने, तो आईयूपैक ने एक रेफरेंस इलेक्ट्रोड बनाया जिसका नाम है क्या, S H E, standard hydrogen electrode. तो यहां पे रख लेना कि जो एस एच ई होता है ये होता है आपका एक रेफरेंस, रेफरेंस इलेक्ट्रोड। अब इसका काम क्या है, रेफरेंस का मतलब क्या होता है, रेफरेंस का मतलब होता है कि इसकी मदद से सारे के सारे क्या कर सकते हैं अपन, we can calculate, calculate her potential, जितने भी पोटेंशियल होते हैं ना, we can calculate potential of any non metal, any non metal और मेटल। हर आप मेटल और नॉन मेटल का क्या कर सकते हो, ईएमएफ निकाल सकते हो, पोटेंशियल निकाल सकते हैं, ठीक है। किससे? एसएचई से। क्यों? क्योंकि एक रेफरेंस है। अब एसएचई होता क्या है, तो ये सबसे बड़ी बात है। तो देखो यहां पर क्या होता है, एसएचई जो है यहां पर आपका एक मोलर, वन मोलर जो रहता है आपका, देखो एसिडिक सॉल्यूशन प्रेजेंट रहता है, one molar acidic solution, acidic solution जिसके अंदर डाली जाती है एक प्लेटिनियम वायर, ठीक है, प्लेटिनियम वायर, और यहां पर आपका एक लटक रहा होता है क्या, प्लेटिनियम कोटेड। देखो यहां पे क्या लिखा, finally divided platinum coated on a platinum foil. तो यहां पर क्या हो, एक प्लेटिनियम फॉइल जो है ऐसी लटकी होती है। यहां से आपका H2 जो गैस है वो पास करा जाता है वन बार पर, ठीक है। तो यहां पे देख लो सारी की सारी स्टैंडर्ड कंडीशन मेंटेन है। एक बार पर आपका क्या जा रहा है, एक बार प्रेशर पे H2O को डाला जा रहा है, ठीक है, और एक मोलर जो आपका सॉल्यूशन है एसिडिक लिया जा रहा है। अब होता क्या है, हम सभी जानते हैं अगर आप मेटल के ऊपर, मेटल के ऊपर H2 gas डालोगे तो वो क्या होती है, एडजॉर्प्शन। वहां पर होता है एडजॉर्प्शन। अब ध्यान से सुनना, काफी ज्यादा ध्यान से, ठीक है। देखो दो चीजें हो सकती है, अब एडजॉर्प्शन तो हो रहा है, लेकिन दो प्रोसेस हो सकती है। एक हो सकता है ऑक्सीडेशन और एक हो सकता है रिडक्शन। कब हो सकता है ये अब आपको सोच के जल्दी से मुझे बताना। ऑक्सीडेशन कब होगा? जब मैं Standard Hydrogen Electrode को एनोड पर लगा दूं, एज अ एनोड वर्क करा दूं, ठीक है। अब रिडक्शन कब होगा? जब मैं इस हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को कैथोड बना दूं। बनाना कैसे पड़ेगा? अरे भैया ये वायर दिया है ना, इसको क्या करो, एनोड वाले जो है आपका जिंक वाला जो था उसको जोड़ दो इसके साथ, तो ये कैथोड की तरह वर्क करेगा, सिंपल सा है, ठीक है। अब अगर मैं इसको कॉपर के साथ जोड़ दूंगा तो ये किसकी तरह वर्क करेगा आपका, किसकी तरह वर्क करेगा बताओ? कैथोड की तरह वर्क करेगा कि एनोड की तरह करेगा? तब वो एनोड की तरह वर्क करेगा। क्लियर हो गया ना। जिंक के साथ अगर मैं जोड़ूंगा तो मुझे किसकी वैल्यू मिलेगी, ये जो वर्क करेगा फिर कैथोड की तरह करेगा, और तब मैं अगर उसके साथ जोड़ूंगा किसके साथ, कॉपर के साथ, तब ये एनोड की तरह वर्क करेगा। क्लियर है, ठीक है। ऐसे वर्क करता है। वर्किंग में क्या होता है, एनोड की तरह कर रहा है तो क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन, मतलब जो H2 gas है वो क्या करेगी भैया, H प्लस में बदलेगी, दो इलेक्ट्रॉन दे देगी ऐसा, ठीक है। और सेम ही सेम रिडक्शन की बात कर रहा हूं तो ये जो दो H प्लस हैं ये H क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को ले लेगा और किस में बदल जाएगा, H2 में बदल जाएगा।
प्रोसेस सेम ही है। अब बस आपको याद रखना है बहुत अच्छी चीज जो अपने काम की है, एसएचई में इसका रिडक्शन पोटेंशियल भले एनोड हो भले कैथोड हो, इसमें इसको कंसीडर करा जाता है, इसका ईआर हमेशा जीरो जीरो। देखो अब आपके सारे डाउट यहां पर होने वाले हैं एकदम क्लियर। देखो अब मैं बताता हूं, ठीक है, थोड़ा सा पीछे चलेंगे। आपका मैं डायग्राम कहां बनाऊं बताओ? अच्छा यहां बना के बताऊं क्या? नहीं, यहां नहीं बनाएंगे, इसके पास बनाएंगे। अब देखो बहुत सारे डाउट क्लियर होने वाले हैं। मैंने क्या बोला, उसका रिडक्शन पोटेंशियल कंसीडर करा जाता है आईयूपैक की तरफ से जीरो जीरो। मान के चलो, इमेजिन करो मैंने यहां पर एसएचई जोड़ दिया, ठीक है। तो अपन एक काम करते हैं, बना के ही देख लेते हैं, इसमें ही बना लेता हूं मैं। देखो मैंने क्या करा, यहां पर तो जिंक था, Z N S O four इसके अंदर है, यहां पर रॉड डली हुई है जेड एन की, यहां पर Salt Bridge भी है, लेकिन इस बार थोड़ा अलग क्या है, मैंने इसमें क्या डाला हुआ है आपका, ये जो आपको दिख रहा है प्लेटिनियम वायर, ठीक है, यहां पर लटक रही है आपकी फॉइल, और ये जो है हाइड्रोजन यहां से पास करी जा रही है, ठीक है। ध्यान से देखते रहना, इसको मैंने यहां पर इसका सर्किट पूरा कर दिया कि ये सब चालू है, यहां पर वोल्ट मीटर लगा हुआ है। सारे डाउट क्लियर होने वाले हैं, बस फोकस रखना। मैंने क्या करा है, जिंक को ऐड करा एस एच ई के साथ, Standard Hydrogen Electrode के साथ, क्योंकि जिंक शो कैसे वर्क करता है, एनोड की तरह, एनोड की तरह। तो एस एच ई का क्या, क्या वर्क होगा सर, ये कैथोड की तरह वर्क करेगा। सर वैल्यू कैसे आई है इतनी सारी, अरे इधर आओ इधर आओ इधर आओ, देखो क्या होगा, कैसे निकालते थे, E naught cell, E naught cell था sir reduction potential at cathode side minus electro, reduction potential at anode side, ठीक है, और एस एच ई वर्क कर रहा है कैथोड की तरह, ये तो जीरो हो गया, जीरो हो गया। तो यहां पर जो आपकी वोल्ट मीटर की रीडिंग आ रही होगी तो वो किसकी रीडिंग आएगी, वो सिर्फ और सिर्फ बताओ बताओ बताओ, वो आएगी आपकी Zn की। तो जो आपकी वैल्यू आएगी वही आपकी Zn की होगी। तो आपको क्या समझ में आया कि रेफरेंस हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कैसे वर्क कर रहा है, ऐसे वर्क कर रहा है, क्यों? क्योंकि इसको तो अपन जीरो मान रहे हैं। अब बात कर लो कॉपर की, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखो बहुत इजी है, थोड़ा बस मजे में पढ़ो, बहुत समझ में आ जाएगा। इसकी जगह पे मैं कर दे रहा हूं कॉपर, ठीक है, ध्यान से सुनना, यहां पे ऐसे नहीं करना था। देखो आ जाओ, कॉपर मैंने यहां पर कर दिया भाई, ये हो गया C U S O four, copper की रॉड हो गई। कॉपर जो है अब एनोड की तरह वर्क थोड़ी ना करेगा, वो तो वर्क करेगा कैथोड की तरह, ठीक है, वो बन गया कैथोड। क्यों? क्योंकि इसका तो होता है ना रिडक्शन, इसका होगा रिडक्शन तो एस एच ई, क्योंकि ये कैथोड है तो एस एच ई कैसे लगेगा, एनोड की तरह। और ये एनोड की तरह अगर लग रहा है तो यहां पर ये जीरो हो जाएगा और यहां पर जो आपकी वैल्यू आएगी वो सिर्फ आपको कॉपर सॉल्यूशन की देखने को मिलेगी। तो यहां पर आप क्या निकाल पाए, यहां पर निकल पाए अपन पोटेंशियल किसका, सिंगल मेटल का। मेटल कौन सा था, कॉपर था। तो ध्यान से सुनो, एक चीज आपके दिमाग में अब बहुत अच्छे से बैठ जानी चाहिए कि अगर मैंने एस एच ई को एज अ एनोड जोड़ा तो वैल्यू आएगी पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि नेगेटिव वाला जीरो हो रहा है, ठीक है। तो याद रखना एस एच ई, एस एच ई अगर एनोड है, ठीक है, तो वैल्यू हमेशा क्या आएगी, पॉजिटिव। वैल्यू ऑफ ईएमएफ लिख लेते हैं, value of E naught cell, value of E naught cell हमेशा ऑलवेज क्या होगी, पॉजिटिव, ऑलवेज पॉजिटिव। लेकिन अगर मैंने एस एच ई को एज अ कैथोड ऐड करके रखा हूं तो जो आपकी value of E naught cell होगी ऑलवेज नेगेटिव होगी, ऑलवेज नेगेटिव होगी, नेगेटिव, ठीक है। तो एक बार वापस से देख भी लेते हैं क्या हुआ था भैया। एनोड में आपको डायरेक्ट दिख रहा है ना, रिडक्शन पोटेंशियल एनोड, एनोड मतलब माइनस जीरो होगा ना, माइनस जीरो का मतलब ही नहीं है, तो कैथोड क्या होगा, हमेशा पॉजिटिव होगा, ईएमएफ ऑफ द सेल हमेशा पॉजिटिव होगा। With the help of this सारे सारे सॉल्यूशन को इसके साथ लगाया गया और एक सीरीज बनाई गई जिसको बोला जाता है आपका कौन सा, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। ये जो है आपका दिख रहा है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, जिसके अपन आगे बात करेंगे, अगली वाली वीडियो में बात करेंगे, वैसे तो ये वाला है, ठीक है। तो अब मैंने क्या करा है, हाइड्रोजन अपना क्या है, एक स्टैंडर्ड है, ठीक है, तो इसको मैं अलग कलर से ही लिख देता हूं, स्टैंडर्ड है, ठीक है, या फिर आप इसको लिखना चाहो तो रेफरेंस मानो। स्टैंडर्ड रेफरेंस में वैसे कोई ज्यादा अंतर नहीं होता है, ठीक है, स्टैंडर्ड से भी अपन कंपेयर करते हैं और रेफरेंस से भी कंपेयर करते हैं ना, ठीक है। तो ये आपके ये है। अब जैसे मैंने इसको कैथोड की तरह पुट करा था तो बाकी के सारे सारे किसकी तरह वर्क करेंगे, एनोड की तरह, तो मैंने एनोड लिखा हुआ है। और अगर एनोड की तरह वर्क कर रहे हैं तो उनकी जो वैल्यू है हमेशा कैसी आएगी, पॉजिटिव आएगी, पॉजिटिव हमेशा वैल्यू होगी। तो आपको यहां पर पॉजिटिव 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 सब वैल्यू देखने को मिलेगा। अगर हाइड्रोजन के नीचे की मैं बात कर रहा हूं, ये वाले, ठीक है, हाइड्रोजन के अगर मैं नीचे की मैं बात कर रहा हूं, एक मिनट, इसको मैंने कैथोड की तरह बनाया है ना, ठीक है, तो ये हमेशा आपको नेगेटिव देखने को मिलेगा, ठीक है, ये क्या बोल दिया सर, ये आपको नेगेटिव देखने को मिला ना। ये अपना क्या बना है, ये जब कैथोड बना ये एनोड बना है, कैथोड तो जीरो होगा तो माइनस आएगा ना, है ना, ठीक है। अब अगर मैंने इसको ऐड करके रखा है कि इसकी तरह एज एनोड, तो आपकी जो वैल्यू है वो कौन सी आएगी भाई, वो आएगी अब आपकी पॉजिटिव, सारी की सारी पॉजिटिव होंगी। तो याद रखना सबसे ज्यादा रिडक्शन पोटेंशियल होता है फ्लोरीन का, ठीक है, यही ऑर्डर होता है, ठीक है। तो आप जैसे ही नीचे आ रहे हो, इस केस में हाइड्रोजन के नीचे आ रहे हो, तो आपको सबसे ज्यादा देखने को क्या मिलेगा, इसका रिडक्शन पोटेंशियल मैक्सिमम। तो मैं लिख देता हूं फ्लोरीन का क्या होता है, maximum reduction potential, reduction potential होता है। वहीं पे, वहीं पे सिमिलरली, सिमिलरली लिथियम का very very minimum electrode potential होता है। समझ में आ गया, क्लियर है, ठीक है। सबसे ज्यादा नेगेटिव वैल्यू किसकी होती है, लिथियम की। सबसे ज्यादा पॉजिटिव वैल्यू कितनी होती है, फ्लोरीन की, लगभग 2.24 के लगभग इतनी ही होती है, ठीक है। आपको याद किस किस की रखनी है, याद किसी की नहीं रखनी है क्योंकि आपको वो क्वेश्चन में देगा ही देगा। क्लियर, समझ में आ गया। जिंक कॉपर बहुत कॉमन है और एक आयरन बहुत कॉमन है, ठीक है। तो मैं आपको बहुत सारे जो कैलकुलेशन है, न्यूमेरिकल है, वो भी इस चैप्टर में कराऊंगा, तो उसमें घबराने की बात नहीं है, इतना लिखो, क्लियर, ठीक है। अब अगले वाले वीडियो में अपन इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के बारे में थोड़ा सा और ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। एप्लीकेशन जो है उसकी वो क्या-क्या होती है उसके बारे में समझेंगे, ठीक है। इस वीडियो का एम क्या था, इस चैप्टर में आपको समझ में क्या आया, सबसे बड़ी बात वही है। इस हमें ये समझ में आया है कि जो Electrochemical Cell है वो यूज होता है आपके आईफोन में भी यूज होता है, बैटरीज में भी यूज होता है, वही रिएक्शन जो है वो यूज होती रहती है, ठीक है। इसका मतलब क्या आ कि आप केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर पा रहे हो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, लेकिन जब हमें इतना देखने को मिल रहा है तो हमें ना इंडिविजुअल रीडिंग देखने को मिली नहीं। तो क्या हुआ, वोल्टमीटर तो हमें दिख रहा था, तो क्या करा मैंने, एक, एक इलेक्ट्रोड को जीरो ही कर दिया, एक हाफ सेल को जीरो कर दिया। हाफ सेल जो जीरो हुआ है उसको अपन एस एच ई बोलते हैं, ठीक है। उसकी मदद से अपन ने उसको जीरो करा था, तो आपको एक वैल्यू देखने को मिली वोल्टमीटर में जो कि आपकी ये है। इस पूरे वीडियो में आपका जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वो है E naught cell is equal to electrode reduction potential of cathode और रिडक्शन पोटेंशियल एट एनोड वाला, ठीक है। अब वो कैसे निकलता है मैंने आपको अभी बताया, क्लियर, समझ में आ गया। चल चलिए, तो सारी की सारी बातें मतलब एकदम बेसिक सी बातें, और मैं उम्मीद कर रहा हूं ये आपने नोट भी करी होंगी, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था मैंने आपको अभी बताया है ना। तो याद रखना बेसिक है लेकिन अच्छा है, ऐसा नहीं है कि ये वीडियो देख ली अगले वीडियो देखने नहीं आओगे, ठीक है। आगे जो है अपन और इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करेंगे, रिलेशंस की बात करेंगे। अब आपको जो सेल वर्किंग है, कई लोगों का मन नहीं लगा होगा एक सेल वर्किंग में, ठीक है। वर्किंग में भले मन मत लगाओ, लेकिन ई जो आपका ईएमएफ निकल रहा है, आईयूपैक क्या कह रहा है, इसमें मन लगाओ। Salt Bridge बहुत मेन है आपका, तो इसमें मन लगाओ, ठीक है। चलिए, तो नोट्स बनाते रहिएगा और मैं आपसे अब आप मिलूंगा आने वाले वीडियो में, और मैं मिलूंगा वहां LearnoHub फ्री ऐप पर। बेस्ट जहां ख्याल रखिए, नोट्स बनाते रहिए, वरना अगर आप ख्याल नहीं रखेंगे तो फिर हमें मजा नहीं आएगा। बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए।